आज हम लोग दही वाली मंगम्मा पहले चैप्टर का पांचवा दिन शुरू करेंगे। आइए सबसे पहले जान लेते हैं कि अभी तक क्या-क्या हुआ है। हमने कल पढ़ा कि मंगम्मा मकान मालकिन से कहती है कि उसके पास कुछ पैसे हैं जो उसे अपने पति के द्वारा बैंक में सुरक्षित रखवा दे, क्योंकि उस पैसे पर रंगपा नाम का जो जुआरी है उसकी गलत नज़र है। वो चाहती है कि पैसा अगर सुरक्षित जगह रहेगा तो जब उसे आवश्यकता पड़ेगी तो वह उसे पुनः प्राप्त कर सकेगी, क्योंकि प्रतिदिन रंगपा उसे परेशान करता है उन पैसों के लिए, और पैसों के साथ साथ उसकी जो नीयत है वो भी मंगपा मंगम्मा पर खराब होती दिखती है। और इन सब बातों के बाद जब मंगम्मा अपने घर चली जाती है तो उसके बाद देखिए क्या होता है। मंगम्मा जब फिर से घर आई तो उसके पास उसका पोता आ गया है। वह बहुत खुश थी। उसके साहस की प्रशंसा करते हुए बोली, बित्ते भर का छोरा है, माँ को छोड़कर चले आने का मतलब क्या है। कल दोपहर को आए लड़के ने कह दिया फिर से माँ के पास नहीं जाऊंगा। इतने दिन चोरी चोरी आया करता था। जब वह घर नहीं पहुंचा तो माँ ने आकर शोर मचाया, पीटने की धमकी दी। मैं नहीं जाऊंगा कहकर वह मेरी टांग पकड़कर खड़ा हो गया और कोई चारा न देखकर मैंने कहा, जा बेटा। उसके बाप ने भी आकर बुलाया पर मैं नहीं जाऊंगा कहकर वह मेरे पास ही रह गया। माँ जी दस दिन से अकेले घर में सोती थी, जरा डर भी लगता था, जो भी हो मर्द का बच्चा है। देखो भगवान ने उसको कैसी अकल दी, जवान बेटे ने मुंह मोड़ लिया और यह बित्ते भर का पोता, मैं तो हूँ, तुम चिंता मत करो कहकर आ ही गया। बहू ने तो सारी रात महाभारत मचाया। देखिए अब क्या होता है कि जब वो अगले दिन आती है बेंगलोर दही लेकर, तो वो माँ जी से बताती है कि उसका जो पोता है वह अपनी माँ को छोड़कर, यानी इसकी बहू को छोड़कर अपनी दादी के पास चला आया है, यानी कि मंगम्मा के पास चला आया है। और मैंने उसे कहा कि बेटा अब तुम अपने घर जाओ, तो वो क्या बोलता है जी कि नहीं माँ, नहीं दादी, मैं घर नहीं जाऊंगा, आज तक मैं चोरी चोरी आता था, अब चुपके से नहीं आऊँगा, अब खुलेआम आऊँगा। तो इसको बड़ा ही नाज होता है अपने पोते पे कि देखो एक बड़ा बेटा है, जवान बेटा है, तो उसको मेरी फिक्र नहीं रहती है, उसने मुझसे मुंह मोड़ लिया, लेकिन ये छोटा सा जो बच्चा है वो मेरी कितना चिंता करता है और कहता भी है कि हाँ दादी मैं हूँ, तुम चिंता मत करो। अब इस बात को लेकर जब उसकी माँ जानती है, यानी कि मंगम्मा की बहू जानती है, तो वो आती है, हल्ला करती है कि मेरे बेटा दो, मुझे ले जाना है, और वो कहता है कि नहीं जाऊंगा। तो इस बात को लेकर पूरी रात वो झगड़ा करती है। यहाँ पे एक शब्द का प्रयोग किया गया है, महाभारत। महाभारत का नाम सुने हो ना आप लोग, जो युद्ध हुआ था। तो मतलब जब घर में झगड़ा होता है तो लोग क्या बोलते हैं कि घर में महाभारत शुरू हो गया। तो महाभारत शुरू होने का अर्थ हुआ मतलब जोर जोर से चिल्ला चिल्ला कर ज़्यादा देर तक लड़ाई करना क्या कहलाता है, महाभारत कहलाता है। उसके बाद देखते हैं अगले पैराग्राफ में, लाख जोर लगाने पर भी वह नहीं गया। सुबह यहाँ आते समय तू अकेला कैसे रहेगा कहकर उसके उसकी माँ के दरवाजे पर ले जाकर खड़ा किया। जब वह भीतर चला गया तब मैं यहाँ आई। अब अगर बच्चे को पीटे तो क्या करोगी? अब क्या आती है कि अगले दिन जब मुझे, जैसे कि आज मुझे दही लेकर आना था, तो मैं सोचने लगी कि आखिर मतलब ये घर में अकेले क्या करेगा। तो मंगम्मा ने क्या किया कि उसे उसके माँ के दरवाजे तक छोड़ देती है और कहती है कि तुम घर चले जाओ, नहीं तो मान लो तुम घर में क्या करोगी। अब ये बात जब मकान मालकिन सुनती है तो पूछती है कि अब बताओ इस बात पर अब और बच्चे को पीटेगी तो अब क्या करोगी, क्योंकि पहले तुम लोगों में राय था तो वो उसको पीट रही थी तो तुमने उसे बोला, लेकिन अब तो ऐसी कोई बात नहीं, तुम बोल भी नहीं सकती हो, तो क्या करोगी। तो ये कहती है मंगम्मा, अरे माँ जी, क्या उसे इस बात की खुशी नहीं होगी कि एक बेटा एक बार तो घर आया है, पास रहे तो मारने का मन करता है। देखो माँ जी, जब हम इकट्ठे थे तब मुझे कभी यह नहीं लगा कि मेरी बहू सुंदर है। अब दूर से देखती हूँ तो उसके भौं चढ़े ही रहती है, वैसे बड़ी सुंदर दिखाई देती है, इसलिए तो मेरा बेटा उस पर लट्टू है, वह भी ऐसा ही है। तब यह पता नहीं चलता था कि कब घर आता है और कब खेत पर जाता है। अब मैं घर के दरवाजे पर बैठी यह देखती रहती हूँ, इतनी जल्दी क्यों चला गया, इतनी देर तक क्यों नहीं आया। माँ जी, इसे भी तो ऐसा ही लगता होगा ना, यदि वह पीटेगी तो कल दही बेचने निकलूंगी तो मेरे साथ ही चला आएगा। नौ महीने पेट में रखकर पीर सहकर पैदा किए बच्चे को छोड़ देगी। देखिए, अब जब मकान मालकिन कहती है कि अब तुम तो बच्चे को वहाँ पर छोड़ दी हो, अब मान लो कि वो उसे पीटेगी तो तुम क्या करोगी। तो कहती है कि देखिए माँ जी, कोई भी माँ है घर आए बच्चे को भले उस पर गुस्सा होता है, लेकिन वो उसे नहीं मार सकती। डांटेगी, कुछ बोलेगी, लेकिन वो अंत में एक माँ है और माँ अपने बच्चे से क्या करती है? बहुत प्यार करती है। हम लोग की माँ भी क्या बोलती है, अगर कोई हम लोग गलती करते हैं कि आज आवाज़ घर तुमको हम बताते हैं, आज तू जिंदा नहीं बचेगा, आज ये कर देंगे वो कर देंगे, ऐसी ऐसी बातें होती है। लेकिन क्या ऐसे में कोई भी माँ बाप हमको क्या फांसी चढ़ा देते हैं? जैसे कि मान लो कि लड़की है और माँ उसे भेजी है कि जाओ दुकान से, मतलब गांव के दुकान से चीनी खरीद कर लाओ, या कहीं पे दूध लेने के लिए लड़की कोई गई है और वहीं पे वो कोई मिल गया, मान लीजिए उसकी जो मित्र है, सहेली है, और कुछ बातें करने लगी या कोई रोक दिया, तो वहीं पे उसको देर हो गई। इधर माँ बेचैन है बनाने के लिए जो भी बनाना हो। अब वो लेट करेगी तो माँ का गुस्सा क्या होगा, बढ़ेगा, और उस समय वो गाली देना स्टार्ट करेगी कि आज आओ आज घर पे, ये कर देंगे वो कर देंगे, मुड़ी तोड़कर चूल में डाल देंगे। मतलब भोजपुरी में समझ लेना आप लोग, ऐसे ऐसे शब्द आप लोगों ने सुना होगा। तो लेकिन अब मान लीजिए गुस्सा में कोई बोला है तो कोई ज़रूरी थोड़े है कि वो सही ही कर देगा। तो माँ होती है, बोलती है, लेकिन अंदर से वो प्रेम ही करती है। तो वही बात बोलती है कि अगर बेटा घर आए तो माँ को ख़राब थोड़े लगता है, माँ को क्या लगता है, अच्छा लगता है कि चलो बेटा घर तो आया है, और वो उससे झगड़ा करना नहीं चाहती है। तो और रही बात की नौ महीने पेट में माँ जो होती है एक बच्चे को नौ महीने पेट में सारे पीर, एक शब्द का प्रयोग हुआ है पीर, पीर मतलब दर्द होता है, दर्द को सहकर एक बच्चे को जन्म दिया, इतना बड़ा किया, तो वो तो उससे उतना जलन करेगी नहीं। और दूसरी बात, अगर वो उसे पीटेगी तो मैं अगले दिन अपने साथ लेकर उसे आऊँगी। तो ये सारी बातें होती है मकान मालकिन और मंगम्मा के बीच में। और एक बात वो कहती है कि देखिए माँ जी, जब लोग हम लोग एक साथ में थे तो मेरी जो बहू थी वो मुझे सुंदर नहीं लगती थी, लेकिन आज मैं उसे देखती हूँ तो बहुत सुंदर लगती है, लगता है उसका भौं चढ़ा हुआ है, हमेशा काजल की हुई है। होता भी है, जानते हैं, मतलब ये सबके साथ है। कोई व्यक्ति अगर हमारे साथ है तो उसका क्या महत्व है हमारे जीवन में हमें पता ही नहीं चलता है। हमें लगता है कि हमारे लिए यह उबाऊ हो गया है, कभी-कभी हम उससे उब जाते हैं, लेकिन जब वही व्यक्ति हमारे साथ नहीं होता है ना तो हमारा मन नहीं लगता है, हम उदास हो जाते हैं, उसके बारे में ही सोचते हैं। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति है आपके साथ में है तो उस पर ध्यान नहीं है, गुस्सा आ रहा है, चाहे जो भी हो, ध्यान ही नहीं जा रहा है। जब वही व्यक्ति मर जाता है या कहीं चला जाता है तो उसकी याद बहुत आती है, दिन रात उसी का ख्याल दिमाग में चलने लगता है। तो ये हर किसी के साथ है। माँ बाप साथ में है तो हम लोग ध्यान उतना नहीं देते हैं कोई भी, लेकिन जो उसी में से मतलब भगवान न करे, लेकिन अगर कोई उसी में से चला जाता है तो हम लोग उनके बारे में कितना सोचते हैं, कितना रोते हैं, कितना याद करते हैं। हर वक्त जब भी उस तरह की कोई घटना घटती है तो वे लोग याद आ जाते हैं। तो होता है जब हम लोग साथ में होते हैं ना तो हम लोगों का ध्यान नहीं जाता है, लेकिन जब हम लोग अलग हो जाते हैं, एक दूसरे से अलग रहने लगते हैं, तो हर वक्त हम लोगों का ध्यान उसी व्यक्ति पे रहने लगता है। जैसे कि बोलती है मंगम्मा कि मेरा बेटा पहले कब खेत में काम करने जाता था, कब घर आता था, मुझे पता ही नहीं चलता था, ध्यान ही नहीं था तो क्या पता चलता। लेकिन अब देखिए काम नहीं है, बैठी रहती हूँ तो देखती रहती हूँ कि देखो बेटा कितना जल्दी चला गया, कितना देर से आता है, हर चीज़ पे नज़र आने लगी है। कहा जाता है ना कि आदमी दोस्त पर जितना नज़र नहीं रखता है, उससे कई गुना अधिक अपने दुश्मन पर नज़र रखता है। जैसे मान लीजिए आपका कोई दोस्त है तो आप उसकी गलतियों पर ध्यान नहीं देंगे, आप हर वक्त उसके बारे में नहीं सोच सकते हैं, लेकिन एक दुश्मन है तो उसके बारे में आप दिन रात सोचेंगे, क्योंकि आपको उसको हानि पहुंचाना है। आप उसका भला तो चाहेंगे नहीं, बुरा ही चाहेंगे। उस व्यक्ति के बारे में आप हमेशा ज़्यादा सोचेंगे, लेकिन आप अपने हितैषी के बारे में नहीं सोच सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि हमारा कभी तबीयत कस के ख़राब हुआ, अब अधिक तबीयत ख़राब हुआ है तो वो चीज़ कभी हमको मतलब दिमाग से, हमारे दिमाग से नहीं उतरता है कि मेरा तबीयत ख़राब हो गया था, ये ये परेशानी हुई थी, इतना पैसा लगा था, वो आपके दिमाग से नहीं उतरेगा। लेकिन कितने मज़े में आप कई दिनों से थे, मज़ा से घूमे खाए, तो ये सारा चीज़ आपको याद नहीं रहेगा। मतलब मज़ा वाला चीज़ याद नहीं होता है, दर्द वाला चीज़ क्या होता है याद होने लगता है। वो एक ही दिन के लिए आएगा लेकिन याद करा देगा। जैसे ठंडी है तो देख लीजिए, जब ठंडी चार दिन बढ़िया से पड़ जाए तो सबका हालत ख़राब हो जाता है। तो लोग कहने लगते हैं क्या बड़ा ठंडी पड़ रहा है, लग रहा है कि ठंडी समाप्त ही नहीं होगा। जबकि ऐसा नहीं होता है, ठंडी खूब रहता है तो ख़राब ठंडी दस पंद्रह दिन से अधिक दिन तक नहीं रह सकता है, उसके बाद धूप ही धूप निकलता है। गर्मी भी आ जाएगा तो हम लोग क्या करते हैं, बड़ा गर्मी पड़ रहा है, नहीं गर्मी भी ऐसा नहीं है कि साल भर गर्मी ही पड़ता है, लेकिन हम लोग उस पल को याद करने लगते हैं जो हमें दुख देता है, दर्द देता है। उस पल को याद नहीं रखते हैं जो हमें सुख का अनुभव देता है। जीवन में हर किसी के सुख ज़्यादा होता है, दुख कम होता है, लेकिन हम लोग को लगता है कि दुख ज़्यादा है और सुख कम है। किसी से भी आप पूछ लो कि भाई आपको पास कोई दुख नहीं ना है, हमेशा आप खुश हो ना, अरे हमारे पास क्या है, इतना टेंशन है, दिमाग ख़राब है, हई है प्लांट का, कई तरह की बातें करना वो शुरू कर देगा।
तो अगले पैराग्राफ में देखते हैं, मुझे यह सोचकर आश्चर्य हुआ कि वह कितनी दूर तक सोचती है। मुझे लगा कि कुछ दिनों में उनका झगड़ा निबट जाएगा और सुखी और सभी सुखी रहेंगे। मतलब वो सोचती है कि देखो कितने दूर दूर की बातें सोचती है कि पहले साथ में थे तो ऐसा था, साथ में नहीं है तो ऐसी फीलिंग्स है, बच्चे को अगर पीटेगी तो वो क्या करेगी। हुआ भी ऐसा ही। दो दिन बाद लड़का माँ के पास गया, पर उसके दूसरे दिन ही दादी के साथ मैं भी बेंगलुरु जाऊंगा कहकर जिद पकड़ ली। अब हुआ भी कि अगले दिन जब वो घर पहुंचती है तो उसकी माँ उसे बोलती है और अगले दिन कहता है नहीं मैं दादी के साथ ही बेंगलोर जाऊंगा, उसके साथ ही दही बेचूंगा। मतलब वो उसके साथ रखने का जिद करता है। बेचारी बुढ़िया के लिए सिर पर दही की मटकी वाला टोकरा और गोद में पोते को लेकर तीन मील चलना असंभव था। उसकी समझ में न आया कि क्या करे। अब तो ये जिद करने लगा, नहीं मैं दादी के साथ ही रहूँगा, मैं दादी के साथ ही बेंगलुरु जाऊँगा। तो ये सारी जिद करने लगा। अब बुढ़िया ये सोचने लगती है कि मतलब मंगम्मा सोचने लगती है कि एक तो मैं बूढ़ी हूँ, ऊपर से ये दही का मटका है, फिर ये बच्चे को मैं कैसे लेकर जा पाऊँगी। बेटे और बहू ने आकर समझाया, उस दिन हमसे गलती हो गई, तुम भी गुस्सा करके यूं रहोगी तो कैसे चलेगा माँ। गांव के चार बड़े बूढ़ों ने भी उसे समझाया, वह भला क्यों अपना बड़प्पन खोती। मंगम्मा अपनी इच्छा से ही रहने की जिद पकड़े बैठा था, पकड़े बैठी थी। मतलब अब जब ऐसी कंडीशन आती है तो बेटे और बहू आते हैं, कहते हैं माँ छोड़ो, जो हुआ सो हुआ, आखिर मान लो ऐसे करने से किसी का कोई भला है नहीं। गांव के दो चार लोग जो समझदार लोग थे वे लोग समझाने लगे मंगम्मा को कि जाने दो मंगम्मा, घर परिवार है तो थोड़ा बहुत ऐसा होता ही रहता है। तो मंगम्मा अब क्या मान लीजिए इसे भी अभी इज्जत मिल रहा था, चाहती थी ये भी कि साथ ही रहने के लिए, तो वो उसे क्या करने लगी, तो वो भी मान गई कि चलो ठीक ही है। इसलिए एक नया प्रबंध शुरू हुआ। शुरू से ही दूध दही का व्यापार मंगम्मा के हाथ में था। बहू के आने पर ही मंगम्मा उसे अपने हाथ में ही रखा। जब कोई बहू बनकर आती है तो घर के खाने पकाने की जिम्मेदारी भी उस पर पड़ती है। वास्तव में यह बात बात यह थी कि दही बेचने पर चार पैसे हाथ आते थे। अब पोते ने सदा दादी के पास रहने की हट पकड़ी थी। बहू बोली, इतनी धूप में उम्र इतनी धूप में इस उम्र में तुम क्यों बाहर जाती हो, भला कितने दिन यह काम कर सकोगी, घर में ही खाना पीना बनाकर मालकिन की तरह रहो, दही बेचने का काम मैं देख लेती हूँ। अब अब एक नई व्यवस्था शुरू होती है कि जो दही मंगम्मा पहले बेचती थी और घर का सारा काम उसकी बहू करती थी, अब बच्चे की जिद कराने की नहीं मैं दादी के साथ ही रहूँगा, दादी के साथ ही रहूँगा। उसके चलते उसकी बहू क्या बोलती है कि माँ जी एक काम करो, आप आप तो बूढ़ी हो गई हो, आप आप उतना मेहनत मत करो, दही बेचने का काम मैं ही करती हूँ और आप घर में मालकिन की तरह हो, खाना वाना बनाओ, आराम से घर में रहो और पोते के साथ खेलो। ठीक है, कह दिया। मंगम्मा ने कहा ठीक है चलिए कोई बात नहीं। साथ ही अभी कह दिया कभी कभार मैं भी चली जाऊंगी, रोज़ जाने का काम तुम ही करो। एक दिन सास बहू दोनों आई, एक की गोद में बच्चा था, दूसरे के सिर पर मटकी वाला टोकरा। यही है माँ जी मेरी बहू, बुढ़िया बेचारी अकेली क्यों रहे, सोचकर इसने फिर से मुझे अपने साथ बुला लिया। मतलब एक दिन की बात है कि मंगम्मा और उसकी बहू एक साथ घर से निकलते हैं बेंगलोर, तो वो उनसे जाती है जान पहचान कराने के लिए कि ये मेरी बहू है, आज से दही यही लाया करेगी, अब देखिए मुझे अकेला नहीं छोड़ती है, मतलब अपनी बड़ाई करती है कि ये लोग बुलाए तब हम रहे हैं, नहीं तो हम तो अपने मन से नहीं जाने वाले थे। साथ ही अभी कहा कि तुम बेकार में धूप में मत घूमो, मैंने भी मान लिया है आगे से यहीं दही बेचने आएगी। यह बताकर मंगम्मा ने बहू को हमें दिखा दिया। मैंने सास और बहू से बात करके और संयम से काम लेना चाहिए कहकर दो बातें अकल की समझाकर दोनों को पान सुपारी देकर भेज दिया। आजकल वह बहू ही दही लाया करती है। सास के बारे में इतना सब सुना, अब बहू क्या कहती है यह जानने की उत्सुकता मुझे हुई। देखिए सास के मुंह से तो इन्हें सारी बातें सुन ली, अब बहू की बातें सुनना चाहती है कि भाई अब बहू का क्या राय है अपने सास के बारे में। इसलिए एक दिन मैंने कहा अरे नंजमा तू तो बड़ी समझदार है, पर क्या सास को निकाल देना ठीक है? यानी कि मंगम्मा की जो बहू है उसकी बहू का नाम क्या है? नंजमा है, याद रखेंगे। मंगम्मा की बहू का नाम क्या है? नंजमा है। अब बात ही बात में कहती है कि देखो नंजमा तुम तो काफ़ी समझदार हो, फिर सास को घर से क्यों निकाल दी, ये तो अच्छी बात नहीं है। सास को निकाल देने को मैं राक्षसी हूँ माँ जी? सास को जाने का मतलब सब बात उनकी ही रहनी चाहिए क्या? अपने बेटे को मर्द भी न माने तो वह नामर्द नहीं हो जाएगा? यह मेरा घरवाला है, मैं उसकी पत्नी हूँ, भला मैं घर कैसे चलाऊँ? यह ठीक है कि उन्होंने जन्म दिया, पाला पोसा, चाहे तो वे ही अपने बेटे पर अपना हक रखें, मैं चुप रहूँगी, पर मैं अपने बेटे को भी नहीं मार सकती, तो मैं कहाँ की बहू रही। बेटा तुम्हारा यह जताने की जताने को पीटना जरूरी है क्या? अब मतलब नजमा कहती देखिए माँ जी घर से निकालने की बात नहीं, बात यह है कि उनका बेटा है, उन वे उन्हें बोले, उन पे हक जमाए, मैं कुछ नहीं बोलूँगी, लेकिन अब मेरा बेटा है, कोई गलती करेगा तो मैं उसे डांटूंगी नहीं, उसे पीटूंगी नहीं, तो फिर मैं कहाँ की मतलब माँ रही, क्या वैल्यू है मेरा घर में। तो ये कहती है मकान मालकिन, क्या बेटा है तो उसे पीटोगी तभी पता चलेगा तुम्हारा बेटा है।
मारना प्यार करना तो चलता है, पर जब मारने पर पूछती ही क्यों मारती है, तब प्यार करने पर क्यों नहीं पूछती। इसलिए इन सबसे कौन माथापच्ची करे। मेरा बेटा मेरा है, मेरा पति मेरा होना चाहिए। बहू होकर मैं अगर एक बात ना कह सकूं, एक थप्पड़ ना लगा सकूं, तो मेरा घर चलाना किस काम का। कहती है कि मान लीजिए कि बेटे को मारती हूँ तो कहती है क्यों मारती है। जब उसी बेटे को प्यार भी करती हूँ, दुलार पुचकार करती हूँ, तब क्यों नहीं पूछती है कि मैं उसे क्यों प्यार करती हूँ। बेटा मेरा है, पति मेरा है, तो कुछ तो कुछ ना हक मेरा बनता ही है। तो ये भी बात सही है। मुझसे मंगम्मा ने जब अपनी बात सुनाई थी तब लगा था कि उसकी बात सही थी। अब इसने अपनी बात कही तो लगा इसकी भी बात सही है। मैंने पूछा, तो अब तुम्हें घर में सब कुछ छूट मिली? अब पहले से ज़रा ठीक है, जो भी हो ज़रा संभल कर चलना ही पड़ता है। अगर झगड़ा करूँ तो मेरी सास पता नहीं किसे सारे पैसे दे डाले। हमारे गांव में रंगपा नाम का एक आदमी है। जब मेरी सास अलग थी तब उसने मेरी सास से कर्ज मांगा, वह देने को तैयार हो गई थी। यह रंगपा से ही पता चला था। तब मैंने बच्चे को सिखाया, तू अपनी दादी के पास चला जा, वह मिठाई देती है, हमारे घर कदम मत रखना। झगड़ा किसी तरह निपटाने को मैंने यह सब किया माँ जी। तो पोता दादी के पास अपने आप नहीं गया, बच्चा भी गया, मैंने भेज दिया माँ जी। यह सब बताने की बातें थोड़ी ही हैं, आदमी लोग यह सब कहाँ समझते हैं। मुझे ऐसा लगा कि मंगम्मा भी अकल से कुछ कम नहीं। उस घर में अब सास और बहू में स्वतंत्रता की होड़ लगी है। उसमें माँ बेटे और पति पत्नी है। माँ बेटे पर से अपना हक नहीं छोड़ना चाहती, बहू पति पर अधिकार जमाना चाहती है। यह सारे संसार का ही किस्सा है। इसकी हार जीत क्या होगी यह कहा नहीं जा सकता। पानी में खड़े बच्चे का पाँव खींचने वाले मगरमच्छ की सी दशा बहू की है, ऊपर से बाँह पकड़कर बचाने की दशा माँ की है। बीच में बच्चे की चेष्टा करने वाले को कष्ट होता है। गांव में यह बात दही बेचने वाली मंगम्मा के घर में भी है। यह नाटक चलता ही रहता है, इस नाटक का कोई अंत नहीं है। तो इस प्रकार हम लोगों का यह चैप्टर खत्म हो गया। कल हम लोग इसका प्रश्न उत्तर लिखेंगे। तो देखिए लास्ट में समझ लीजिए क्या होता है कि जब ये नंजवा आती है तो आप लोगों ने सुना ही कि जो वो बच्चा अपने दादी के पास जाकर जिद करता है रहने की, तो वो एक चाल थी बहू की कि आखिर मान लीजिए कोई भी आदमी अगर आपस में झगड़ा कर लेता है तो फिर बोलने से थोड़ा शर्माता है कि भाई कैसे बोले, क्या बोले, नहीं बोले, थोड़ा वो सोचने लगता है। तो दिमाग लगाती है कि भाई पोते को भेज दूंगी दूसरी बहाने उससे बोलूँगी बोलूँगी धीरे धीरे बोलते बोलते आदमी क्या हो जाता है, राय भी हो जाता है। दो आदमी झगड़ा करते हैं तो उन लोगों में झगड़ा तभी तक रहता है जब तक एक दूसरे से बात नहीं करते हैं। जब बात करना शुरू कर देंगे कुछ भी तो उन लोगों में राय प्रेम फिर बढ़ जाता है, क्योंकि परिवार में ऐसा होता है। तो यही बात है कि ये जो नाटक है मंगम्मा के घर में है, पूरे घर में है, दुनिया का कोई भी ऐसा घर नहीं है जहाँ पर ऐसा झगड़ा नहीं होता हो।
जैसे यहाँ पे एग्जाम्पल दिया गया है कि बच्चा है, उसको एक तरफ माँ खींच रही है, एक तरफ बहू खींच रही है। ये खींचने वाले को ज़्यादा कष्ट होता है, उस बच्चे को ज़्यादा कष्ट नहीं है। मतलब कि बच्चे के कारण इन लोगों में झगड़ा हुआ, तो बच्चे को क्या परेशानी है, बच्चा तो उसी तरह है, झगड़ा इन लोगों में हुआ। फिर बताती है कि रंगपा जो था, बहू को पता लगा कि रंगपा पैसा मांगती है। अब झूठ मूठ का आके बोल दिया है कि हाँ तुम्हारी सास पैसा देने को तैयार हो गई है। अब ये लालच में आकर सोचती है कि भाई रुपया इधर उधर हट जाएगा, क्योंकि अब जानते हैं कि अब थोड़ा लालच हो जाता है ना, बहू ना है, थोड़ा लालची होती है ये सब। तो लालची होने के जगह वो क्या सोचने लगी कि चलो अब भाई मिला लो, नहीं तो पैसा हाथ से गायब हो जाएगा। देखिए कहा भी जाता है कि बुढ़ापा के लिए कभी भी पैसा रखना चाहिए। जो आदमी जवानी में पैसा कुछ कमा कर बुढ़ापे के लिए रख लेता है ना, उस व्यक्ति को कभी दिक्कत नहीं होता है। नहीं तो जिस दिन सास, जिस दिन बहू ये जान जाती है कि बुढ़िया के पास या बूढ़े के पास कुछ नहीं है, तो वे लोग उनका कदर करना छोड़ देते हैं, उनका ध्यान देना छोड़ देते हैं। लेकिन जब उन लोगों को पता होता है कि इनके पास काफ़ी माल है, काफ़ी पैसा है, तो वे लोग हमेशा उनकी इज्जत करते हैं। इसलिए हमें अपने जीवन में इस कहानी से यही शिक्षा मिलती है कि परिवार में छोटी-छोटी बातों को लेकर झगड़ा नहीं करना चाहिए, और झगड़ा भी करें तो उसे समझदारी से फिर से राय कर लेना चाहिए। और कभी भी झगड़ा हम करेंगे तो बीच वाला हमसे क्या लेगा जी, मज़ा लेगा। तो ये कहानी से बस इतना ही। कल हम लोग प्रश्न उत्तर इसका लिखेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही।